Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन। और जब 100% कहा जाए ना तो इसका मतलब ये नहीं कि दो चैप्टर के बाद आपको पेड सब्सक्रिप्शन लेना है या किसी भी तरीके का कूपन लेना है। यहाँ Magnet Brains पर आपको सीबीएसई हो, स्टेट बोर्ड हो, चाहे Hindi medium, English medium, NTSE, olympiad जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो या बहुत सारे फेमस राइटर्स के बुक का सॉल्यूशन, सब कुछ 100% फ्री ऑफ कॉस्ट ही अवेलेबल है। हम शुरुआत करने जा रहे हैं class 6 के Science सब्जेक्ट की। वेल, Science में हमने बहुत सारे सब्जेक्ट के चैप्टर्स पढ़ लिए हैं। Science के भी हमने बहुत सारे चैप्टर्स ऑलरेडी कवर कर लिए हैं, जिसको आप इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स की दी हुई प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। और एक और तरीका है जो कि मैं इस video के बाद में बताऊंगी। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं chapter number 13, that is fun with magnets का नेक्स्ट टॉपिक। इसके पहले हमने क्या पढ़ा था? इसके पहले हमने ये जाना कि मैग्नेट की खोज कैसे हुई, डिस्कवरी ऑफ मैग्नेट, इसके बारे में हमने जाना। तो हमने देखा कि एक शेफर्ड था जो कि अपनी शीप्स को, गोट्स को लेकर के बाहर जाता था यूजुअली ग्रेजिंग के लिए। तो वहाँ पर उसने ये आइडेंटिफाई किया कि जो उसकी स्टिक है वो कहीं पर जाकर के अट्रैक्ट हो रही है, तो वहाँ से निकल कर के आया एक स्टोन, एक बड़ी सी रॉक जिसका नाम उस शेफर्ड के नाम से रिलेटेड दिया गया, दैट इज मैग्नेट। क्लियर है? तो अब अपन ये जानते हैं कि magnetic and non magnetic materials क्या होते हैं। ठीक है, तो मैग्नेटिक और Non-Magnetic मटेरियल को करने के लिए क्यों ना हम एक बार फिर एक वुड शेफर्ड की जो आपकी आ, कहानी थी शेफर्ड्स की, शेफर्ड स्टिक एक बना ले। ठीक है, तो इस शेफर्ड स्टिक को बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको एक बड़ा सा रॉड लेनी है और नीचे आप उसके मैग्नेट लगा दें या फिर आप आयरन का पीस लगा दें। कैसे, चलिए देखते हैं। Let us walk in the footstep of the Magnets. ठीक है, जैसा कि मैगन्स ने करा था वैसे ही हम करके देखते हैं। Only this time we will change the position of the magnet and the iron. अब अपन क्या करेंगे, मैग्नेट की और आयरन की पोजीशन को चेंज कर देंगे। There will be a magnet at the end of the shepherd stick. अब आपको जैसे वहां पे वो जो आपका शेफर्ड था उसकी स्टिक के नीचे क्या लगा हुआ था, आयरन का पीस। ठीक है, तो उसी आयरन के पीस से जब वो इधर उधर चल रहा था तो एक रॉक के पास आकर के उसकी आयरन जो है रॉक की तरफ अट्रैक्ट हो रही थी। क्लियर है? अब इस बार आपको क्या करना है, लेकिन उस स्टिक में आपको नीचे की तरफ लगा देना है मैग्नेट। ठीक है, मतलब आयरन की पीस की जगह आप क्या करोगे, मैग्नेट लगा दोगे। क्लियर हो गया? Then we can attach a small magnet to a hockey stick, walking stick or a cricket wicket with the tape और सम ग्लू। आप ग्लू या फिर ये स्टिक कैसे बना सकते हो, तो आप कोई भी पतली सी स्टिक अगर आपके पास है, या हॉकी स्टिक भी ले सकते हो, बैट भी ले सकते हो, या फिर आप अपना क्रिकेट का जो विकेट होता है उसे भी ले सकते हो। उसके नीचे बस आपको मैग्नेट को टेप या फिर आ, किसी भी ग्लू की मदद से लगा देना है।
ठीक है। Now let us now go out on the Magnus walk, Magnus walk. ये जो मैगन जिस तरह से वॉक करके गया हुआ था, आप भी अपने उस रॉड को लेकर के जाओ, ठीक है, थ्रू द स्कूल प्लेग्राउंड और समवेयर एल्स, जहां जाना चाहते हो वहां चले जाओ। What does our Megan stick picks up from the school ground? What about what object in the classroom? Collect various objects of the day-to-day use from your surroundings. अब आपको क्या चेक करना है, जैसे कि आपका ये जो मैगन्स था वो अपने स्टिक को लेकर के गया तो उसने आ, किसको आइडेंटिफाई किया, उसने पता लगाया मैग्नेट का। आपको पता लगाना है कि भाई ये ऐसी कौन सी चीज़ है जो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो रही है। उसकी आयरन की स्टिक उस रॉक की तरफ अट्रैक्ट हुई थी और आपको क्या पता लगाना है कि आपका ये जो मैग्नेट है वो किस किस चीजों को अट्रैक्ट करता है। You can also take a magnet, touch these objects with it and observe which object stick to the magnet. Prepare a table in your notebook as shown in the figure. ठीक है, look at the last column of the table and note the object. So अभी अपन एक टेबल एक एक्चुअल में सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देती हूँ, ठीक है। तो material which the object is made of cloth, plastic, aluminium, wood, glass, iron, any other, ठीक है। तो हम name the object iron ball, है ना। अब अपन को क्या करना है कि इस तरह से एक, एक पूरी की पूरी टेबल बना करके तैयार करनी है, क्लियर है। अब आपको सबसे पहले ये पता करना है कि भाई कौन सी चीजें जो है वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो रही हैं और कौन सी चीजें जो है वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं हो रही है। अब आपने फॉर एग्जांपल आयरन का बॉल था, स्केल था, शूज थे, क्लोथ्स थे, पिन्स थी, जो भी सारी चीजें थी उनको आपने एक कॉलम में लिख लिया, ठीक है। अब आपको बताना है कि वो किस मटेरियल से बने हुए हैं। तो आयरन बॉल किससे बनी हुई है, आयरन से। स्केल किससे बना हुआ होता है, प्लास्टिक से। शू किसी का भी हो सकता है, आपका क्लोथ का भी हो सकता है, लेदर का भी हो सकता है। अपन यहाँ पर लेदर का एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। फिर हमें ये देखना था कि क्या ये मैग्नेट के पास अट्रैक्ट हो रही होगी या नहीं। तो जब आप मैग्नेट को आयरन के बॉल के पास या आयरन के पीस के पास लेकर के जाओगे ना, तो वो जो पीस है वो आयरन से तुरंत आकर के अटैच हो जाता है। दैट मीन्स कि आयरन ने उसको अट्रैक्ट कर लिया। लेकिन जब आप देखते हो कि आप स्केल जो कि प्लास्टिक का बना हुआ है उसके पास उस आयरन के पीस को या फिर अपनी स्टिक को लेकर के जाओगे तो फिर ये अट्रैक्ट नहीं होगा। सिमिलरली अगर अपन लेदर की बात करें तो लेदर भी इसमें अट्रैक्ट नहीं होगा और इसका आंसर भी क्या होगा, नो, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम बात करें किसी और चीज की, फॉर एग्जाम्पल आपके शर्ट की, ठीक है, तो ये जो शर्ट है वो किसके बन, से बना होता है, क्लोथ होता है जो कि किसी का भी हो सकता है, कॉटन भी हो सकता है या फिर अपन कह सकते हैं वूल भी हो सकता है। तो चाहे किसी भी तरीके का ये जो कपड़ा है वो क्या उस मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होगा, तो इसका आंसर भी हमारे लिए क्या है कि नो। चाहे कपड़ा हो, चाहे प्लास्टिक हो, चाहे वुड हो, ये सारी की सारी चीजें आपके मैग्नेट के पास अट्रैक्ट नहीं होगी। इसका मतलब कि इस अर्थ पर बहुत सारे तरीके की चीजें हैं, कुछ चीजें तो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होती हैं लेकिन कुछ चीजें मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं होती। तो इससे हमें दो बातों का पता चला, दो टर्म्स हमने सीखी, मैग्नेटिक मटेरियल और Non-Magnetic मटेरियल। तो वो सारे मटेरियल जो कि मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं उन्हें हम कहते हैं मैग्नेटिक मटेरियल, और वो सारे मटेरियल जो कि मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट ही ना हो उन्हें हम Non-Magnetic मटेरियल कहेंगे। अब Non-Magnetic मटेरियल तो बहुत सारे हैं, वुड है, प्लास्टिक है, आपके नॉर्मल आपका सॉइल है, ठीक है, सॉइल भी अट्रैक्ट नहीं होती है, वो तो एक स्पेशल तरीके का मैग्नेट है जो कि अपने मैग्नेट को मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट कर सकता है। बट बहुत सारे तरीके के सॉइल्स, आपके पेड़ पौधे, हम ह्यूमंस, हम भी हमारे मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं होते हैं। तो हम सभी क्या हैं, हम सभी Non-Magnetic मटेरियल हैं। और अगर हम बात करें निकल की, कोबाल्ट की या फिर आयरन की, ठीक है, निकल कोबाल्ट भी क्या है, आपके मेटल्स हैं, ठीक है। तो इन सब की अगर अपन बात करें तो ये सारी की सारी चीज़ें, जैसे ये इमेज में अपना मैग्नेट की तरफ ये सारी बॉल्स अट्रैक्ट हो रही है तो ये ज़रूर मेटल की बनी हुई होंगी, तो ये मैग्नेट को मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो रही है, दैट मीन्स कि ये सभी क्या है, ये सभी हमारे मैग्नेटिक मटेरियल हैं। तो हमारा आज का टॉपिक तो यही था कि मैग्नेटिक और Non-Magnetic मटेरियल क्या होता है। तो आप सिंपल से बता दीजिएगा, the material which get attracted towards a magnet, वो सारे मटेरियल जो कि मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं उन्हें हम मैग्नेटिक मटेरियल कहते हैं। And the material which are not attracted towards a magnet are called the non magnetic materials. Okay, so we understand the magnet attract certain material where some do not get attracted towards a magnet. What material did you find to be non magnetic in table thirteen point one? तो आपने क्या क्या मटेरियल को देखा 13.1 से कि जो कि <clears throat> मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं हो रहे होते हैं? तो हमने देखा प्लास्टिक, वुड, क्लोथ, <clears throat> तो ये सारे मटेरियल ऐसे होते हैं जो कि हमारे मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं होते। क्लियर है? Is soil a magnetic और Non-Magnetic मटेरियल? अब बारी आती है कि क्या सॉइल हमारी मैग्नेटिक या Non-Magnetic मटेरियल है। तो जो आपने रॉड प्रिपेयर करी हुई है उसे आप मिट्टी के पास लेकर के जाइए, तो क्या वो उसकी तरफ अट्रैक्ट होती है? तो जी नहीं, सॉइल भी हमारी नॉर्मली मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं होगी। ठीक है, सो इसके लिए अपन एक एक्टिविटी करके देख लेते हैं। Rub a magnet in the sand और अ सॉइल। अब आपका जो भी मैग्नेट है उसे सॉइल पर या फिर आपकी जो सैंड है उस पर अच्छी तरीके से रब कर लीजिए। Pull out the magnet. Are the some particles of the sand or soil sticking to the magnet? अब आपको देखना है कि क्या उसमें कुछ पार्टिकल्स अभी भी उससे जुड़े हुए हैं। Now gently shake the magnet to remove the particle of sand or soil. Are some particles stick, uh, still sticking to it? क्या अभी भी कुछ पार्टिकल उसमें जुड़े हुए हैं? These might be small pieces of iron, iron filings picked up from the soil. ठीक है, अब देखिए कभी-कभी क्या हो सकता है कि सॉइल में आयरन के कुछ फिलिंग्स हो, थोड़े-थोड़े से बारीक टुकड़े भी हो सकते हैं। तो ये जो आपके ये जो स्मॉल पीसेस हैं वो क्या है, बेसिकली आयरन फिलिंग्स है, ठीक है, जो कि आयरन की तरफ क्या हो जाती हैं, अट्रैक्ट हो जाती हैं, उसकी तरफ पिक हो जाती हैं। Through such an activity we can find out whether the soil or sand from a given place contain particle that have iron, ठीक है। अब भाई कुछ सॉइल जो है वो मिट्टी जो है वो आपकी मैग्नेट है या नहीं, ये जरूरी नहीं है कि वो मतलब देखिए बेसिकली क्या बताना चाह रहे हैं आपको कि जो सॉइल है आपकी, ठीक है, अगर आपने उसमें मैग्नेट के पीस को डाला, मैग्नेट को डाला, तो जरूरी नहीं कि हर बार वो अट्रैक्ट हो जाए। डिपेंड करता है कि क्या सॉइल के अंदर कुछ मैग्नेट के पार्टिकल्स हैं, क्योंकि जो रॉक है वो क्या होती है, मैग्नेटिक रॉक होती है, मतलब कि जो रॉक अपन को आइडेंटिफाई हुई वो एक्चुअल में क्या थी, मैग्नेट थी। तो अगर उसको छोटे-छोटे पीसेस में या फिर एक पाउडर के फॉर्म में अगर मैं मिला करके सॉइल में छोड़ दूं तो इसका मतलब ये थोड़ी ना हो गया कि सॉइल पूरी की पूरी हमारी मैग्नेटिक मटेरियल हो गई। बस वो जो पार्टिकल जो कि सॉइल के अंदर मिले हुए होंगे वही मैग्नेटिक पार्टिकल्स हैं और वही जाकर के मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। So try this activity near your home, school or the place you visit on your holiday. Does the magnet with the iron filling sticking to it look like any one of these shown in the figure? Make a table of what you find. अब इसके बाद आपको क्या देखना है कि क्या इस तरह से कुछ पार्टिकल जो है वो आपके मैग्नेट से जुड़े, से जुड़ते हैं या नहीं जुड़ते हैं, ये बात को आपको आइडेंटिफाई करना है। अब आप देखोगे कि कुछ प्लेसेस तो ऐसे होंगे जहां पर कि आपके सारे के सारे पार्टिकल्स, उसमें आपको बहुत सारे पार्टिकल्स जुड़े हुए दिखेंगे, कुछ ऐसे होंगे जहां पर आपको कम पार्टिकल्स दिखेंगे, क्योंकि सॉइल क्या होती है, mixture of different different rocks होती है, ठीक है। तो अब रॉक्स कैसे भी हो सकती है, आपकी मैग्नेटिक रॉक्स भी हो सकती है, हो सकता है कि उनके कुछ पार्टिकल्स आकर के सॉइल के डिफरेंट रॉक्स के साथ में मिले हो और इसलिए मैग्नेट जो है वो उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रही हो। क्लियर है? सो, आप इसी तरीके से एक टेबल बना सकते हो और इसको अपने फ्यूचर के लिए ध्यान में रख सकते हो, जैसे कि किस लोकेशन में आपको कितनी आयरन फिलिंग्स मिली थी, बहुत सारी मिली, बहुत कम मिली या बिल्कुल भी नहीं मिली। तो इससे आपको एक जनरल आइडिया हो जाएगा कि क्या कहाँ की सॉइल में ज़्यादा मैग्नेटिक कंटेंट था। If you fill this table and send it to Paheli and Bujo, they can compare the amount of iron fillings found in soil from the different parts of the country. They can share this information with you और उसके बाद वो information आपके साथ भी share कर सकते हैं। मतलब सिंपल सी बात है कि ये आपको खुद को करके देखना है। और इस video से अब हमें क्या समझ में आ चुका है, इस video से हमें एक सो छोटा सा कॉन्सेप्ट ये समझ में आ चुका है कि मैग्नेटिक प्रॉपर्टी वाले मटेरियल्स और Non-Magnetic प्रॉपर्टी वाले मटेरियल्स कौन-कौन से होते हैं। तो हमें बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। मैग्नेटिक मटेरियल्स का मतलब ये होता है कि वो खुद भले ही मैग्नेट ना हो, लेकिन वो क्या होते हैं, वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। और ऐसे मटेरियल कौन-कौन से होते हैं, तो नाम बिल्कुल याद रखिएगा, nickel, cobalt, iron are some example of the magnetic material, ठीक है, जिनको हम आयरन के जिनको हम मैग्नेट की तरफ अट्रैक्टेड होता हुआ देखते हैं। क्लियर है? इसके अलावा Non-Magnetic मटेरियल वो सारे मटेरियल जो कि मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट बिल्कुल भी नहीं होते हैं, जैसे कि वुड, प्लास्टिक, ठीक है, ये सारे एग्जाम्पल्स किसके हैं? आपके Non-Magnetic मटेरियल के। क्लियर है? तो इस video से एक्टिविटी को करके हमें ये बात और क्लियर हो गई कि सॉइल के अंदर जितने पार्टिकल्स होते हैं, जरूरी नहीं कि सारे मैग्नेटिक हो, उसके अंदर मिक्सचर हो सकता है, इसलिए सॉइल जो है वो एक पूरी तरीके से मैग्नेटिक मटेरियल नहीं कहलाएगी, बल्कि हम ये कहेंगे कि सॉइल के अंदर कुछ मैग्नेटिक पार्टिकल्स थे जो कि मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो गए। आई बात समझ में? चलिए, तो इसके साथ ही मैग्नेटिक Non-Magnetic मटेरियल को हम यहाँ खत्म करते हैं और पहुंचेंगे हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर हमारे आने नेक्स्ट video में। तब तक के लिए Magnet Brains के साथ जुड़े रहिएगा और देखते रहिए Magnet Brains पर आपके class 6 के जितने भी Science के चैप्टर्स हैं उन्हें कैसे देखेंगे तो प्लेलिस्ट के थ्रू आप देख सकते हैं, जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया, या फिर आप क्या कर सकते हैं, या फिर आप हमारी official website that is magnetbrain dot com पर जाइएगा, वहां पर आपको सिलेक्ट करना है CBSE English medium, then उसके बाद आप सिलेक्ट कर लीजिए आपकी क्लास, जैसे कि आप कौन सी क्लास से हैं, 6th क्लास से हैं। अब जैसे ही 6th क्लास को चूज करते हैं तो ये इस तरह से एक पूरा का पूरा फोल्डर ओपन हो जाता है, जिसमें आप देख रहे हो Science, मैथ्स, इंग्लिश, हिंदी, सब कुछ सारे आपको फोल्डर्स दिखेंगे। जो भी पढ़ना है आप बस वॉच नाउ कर दो। वॉच नाउ करते साथ ही एक इस तरह से स्क्रीन खुल जाती है जिसमें सारे चैप्टर दिखे हुए हैं। चैप्टर 1 है, चैप्टर 2 है, सारे चैप्टर्स है, जितने भी चैप्टर्स आपके Science सब्जेक्ट में हैं उन चैप्टर के अलग-अलग टॉपिक्स लिखे हुए हैं। तो जो भी पढ़ना है उसे क्लिक कर दो। क्लिक करते साथ ही video ओपन हो जाएगा। तो आप उस video को देखिए, समझिए टॉपिक को। अगर आपको video पसंद आता है तो लाइक और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए और इसे अपनी सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ में शेयर करिएगा। और साथ ही साथ अब उन सारे बच्चों के लिए एक अच्छी इन्फॉर्मेशन है जो कि है हिंदी मीडियम से, क्योंकि Magnet Brains अब लेकर के आ चुका है अपना नया चैनल Magnet Brains हिंदी, जहां पर 6th से लेकर के 12th क्लास तक के सारे ही बच्चों के सब्जेक्ट का सॉल्यूशन हिंदी में अवेलेबल है। हिंदी में टीचर्स वहां पर पढ़ाते हैं। तो भाई उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब भी करना मत भूलिएगा, क्योंकि वो भी 100% मुफ्त है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस जानकारी को जितनी जल्दी हो सके आप पहुंचा दीजिए। तो भाई हमारा जो Magnet Brains है उस पर तो आपको पता ही है कि भाई किंडरगार्टन से क्लास 12 तक के सभी बच्चों के लिए ऑनलाइन स्कूल शिक्षा या फिर स्कूलिंग एजुकेशन जो है वो फ्री दी जा रही है। तो इसको भी शेयर करो ताकि जो बेनिफिट आपको मिल रहा है वो दूसरे बच्चों तक भी मिल जाए। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो सारा अपडेट जो है, रिसेंट अपडेट जितनी भी होती है आपकी क्लास से रिलेटेड या आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, वो आप तक पहुंच जाती है। हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.